जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। Unique study with Ajay YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ज्योग्राफी की जो हमारी सीरीज चल रही है सोशल कल्चर ज्योग्राफी, इसको बिल्कुल हम आगे की ओर कंटिन्यू करते हैं। और प्यारे साथियों, आज हम पढ़ेंगे इसमें, देखो पिछली वाली क्लासेस में हमने बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें पढ़ी थी और बहुत अच्छे से इसको हमने कवर कर लिया था। अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं, देखो आज की जो क्लास में हम पढ़ने वाले हैं ना, जहाँ तक मेरे को लगता है प्यारे साथियों, एक क्वेश्चन तो यहाँ से बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आएगा, मैं ये लिख कर दे सकता हूँ, ठीक है। विश्वास ना हो तो आप एक पेज के ऊपर कॉर्नर में लिख लो कि इस टॉपिक से एक क्वेश्चन बनेगा आज वाली क्लास से, ये मैंने बोला था, ठीक है। इतने कॉन्फिडेंस के साथ कह रहा हूँ मैं इस टॉपिक को लेकर, इतना ज़्यादा विश्वास है मेरे, मेरा इस टॉपिक को लेकर। और अब हम शुरू करते हैं आज की कहानी को। ग्रिफिथ टेलर महोदय से शुरू करेंगे। कहाँ तक पढ़ा था कल हमने? यस, यहाँ तक हमने पढ़ लिया था कल। क्रोबर महोदय के अनुसार त्वचा के आधार पर प्रजातियों को तीन भागों में विभाजित किया गया था। हाँ, इससे ऊपर ऊपर पढ़ लिया था, नासिका सूचकांक पढ़, पढ़ लिया था, कापालिक सूचकांक पढ़ लिया था जिसको हम शिरस्य सूचकांक बोलते हैं। सिर की चौड़ाई, नाक की चौड़ाई बटा सिर की लंबाई, नाक की लंबाई मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। अब इसको मैंने याद करने का तरीका भी बता दिया था आपको, ठीक है। आप याद करो, तीन इमेज की बात की थी मैंने कि आप एक अपनी खुद की इमेज देखो, एक अंग्रेज की देखो और एक अफ्रीकन लोगों की देखो, ठीक है। अब उन इमेजों के बेसिस पर मैंने बालों के आधार पर प्रजातियों का वर्गीकरण समझा दिया था, शिरस्य सूचकांक के आधार पर प्रजातियों का वर्गीकरण समझा दिया था और नासिका सूचकांक के आधार पर प्रजातियों का वर्गीकरण समझा दिया, जो कि ऑलमोस्ट आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब बालों के आधार पर वर्गीकरण किसने किया था, नासिका सूचकांक के आधार पर किसने किया था और शिरस्य सूचकांक के आधार पर प्रजातियों का क्लासिफिकेशन किसने किया था, ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है, प्यारा सा कमेंट कर कर। मानव प्रजातियों का वर्गीकरण, अब देखो यहाँ पर केवल हम उन बातों को पढ़ेंगे जो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, जो हमें सच में ही याद करनी चाहिए। मानव प्रजातियों के वर्गीकरण का सबसे पहला प्रयास कब हुआ था? सत्रह सौ अट्ठावन में हुआ था, जो कि लिनियस के द्वारा किया गया था। पहली बात समझना प्यारे साथियों कि मानव प्रजातियों के वर्गीकरण का, मानव प्रजातियों के वर्गीकरण का सबसे पहला प्रयास किया था लिनियस के द्वारा, कब? सत्रह सौ अट्ठावन में। एक बार क्वेश्चन बन चुका है यहां से, तो आपको इसको थोड़ा सही ढंग से याद करना है।
त्वचा के रंग के आधार पर लिनेयस महोदय ने प्रजातियों को चार भागों में विभाजित किया था। मैं एक बार रिपीट कर रहा हूं, मानव प्रजातियों के वर्गीकरण का सबसे पहला प्रयास सत्रह सौ अट्ठावन में लिनेयस के द्वारा किया था। लिनेयस महोदय ने त्वचा के रंग के आधार पर प्रजातियों को चार भागों में विभाजित किया। पहला, अमेरिकी लाल प्रजाति, यूरोपीय श्वेत प्रजाति, एशियाई पित्त प्रजाति और अफ्रीका की श्याम प्रजाति। अफ्रीकी श्याम प्रजाति का मतलब है अफ्रीका की काली प्रजाति, एशियाई पित्त प्रजाति का मतलब है एशिया के पीले रंग की प्रजाति, यूरोपीय श्वेत प्रजाति का मतलब है यूरोप के सफेद लोग और अमेरिकी लाल प्रजाति का मतलब है अमेरिका के लाल लोग। आप अमेरिकन लोगों का फोटो देखोगे या फिर उनको देखोगे तो आपको थोड़ा सा उनमें लालपन दिखाई देगा। हम जो हैं हमारे अंदर थोड़ा सा पीलापन दिखाई देता है। यूरोपीय लोगों में आपको थोड़ा सा सफ़ेद दिखा देखने को मिलेगा और अफ्रीकन लोगों में आपको कालापन देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण है टेलर महोदय के द्वारा। 1919 में ग्रिफिथ टेलर ने जलवायु चक्र तथा विकासवाद के सिद्धांतों के आधार पर मानव प्रजाति का वर्गीकरण प्रस्तुत किया था। ठीक है, 1919 में ग्रिफिथ टेलर ने जलवायु चक्कर तथा विकासवाद के सिद्धांत के आधार पर मानव प्रजातियों का वर्गीकरण प्रस्तुत किया। इन्होंने प्रजातियों के उद्भव, विकास और वर्तमान वितरण प्रतिरूपों का विस्तृत व्याख्या हेतु प्रवास कटिबंध सिद्धांत या कटिबंध स्तर सिद्धांत दिया था। अब देखो, कटिबंध स्तर सिद्धांत, कटिबंध स्तर सिद्धांत को नाम देखते ही आप जैसे कटिबंध स्तर सिद्धांत नाम देखोगे ना, आपके तुरंत दिमाग में एक विचार आएगा, कटिबंध स्तर सिद्धांत मतलब ये कटिबंधों से संबंधित है, मतलब ये जलवायु से संबंधित हो सकता है। आपके दिमाग में तो यही आएगा भाई कटिबंध जलवायु से जुड़ा हुआ है। तो कटिबंध स्तर सिद्धांत आपको देखते ही, शब्द को देखते ही आपके दिमाग में जलवायु की फीलिंग आने लग जाएगी। लेकिन प्यारे साथियों, जो प्रवास कटिबंध सिद्धांत है, ये जो कटिबंध स्तर सिद्धांत है, ये प्रजातियों के उद्भव, विकास और वर्तमान वितरण से संबंधित है। तो ग्रिफिथ टेलर महोदय ने 1919 में मानव प्रजातियों का वर्गीकरण प्रस्तुत किया था। ग्रिफिथ टेलर का जो मानव प्रजातियों का वर्गीकरण था वो जलवायु चक्र और विकासवाद के सिद्धांत पर आधारित था। लिखते चलो इन चीज़ों को आप, क्योंकि ये जो पेज है इनमें हमें बहुत सारी चीज़ें नहीं पढ़नी, इसलिए आप नोट बना के लिखते चलो। लिखो, ग्रिफिथ टेलर महोदय ने 1919 में जलवायु चक्कर और विकासवाद के सिद्धांत के आधार पर मानव प्रजातियों का वर्गीकरण प्रस्तुत किया। उसके बाद में आपने आपको लिखना है, ग्रिफिथ टेलर महोदय ने प्रवास कटिबंध सिद्धांत या कटिबंध स्तर सिद्धांत दिया था। ग्रिफिथ टेलर महोदय ने प्रवास कटिबंध सिद्धांत या कटिबंध स्तर सिद्धांत दिया था।
और इन्होंने इस सिद्धांत के आधार पर प्रजातियों के उद्भव, प्रजातियों का विकास और उनके वर्तमान वितरण को समझाया था। ठीक है, तो ग्रिफिथ टेलर महोदय ने जो प्रवास कटिबंध सिद्धांत दिया था या कटिबंध स्तर सिद्धांत दिया था, जोन स्ट्रेटा थ्योरी बोलते हैं इसको, या माइग्रेशन जोन थ्योरी बोलते हैं। तो माइग्रेशन जोन थ्योरी बोल दो या जोन स्ट्रेटा थ्योरी बोल दो, इसके द्वारा ग्रिफिथ टेलर ने प्रजातियों के उद्भव, प्रजातियों का विकास और उनके वितरण को समझाया था। ग्रिफिथ टेलर ने मध्य एशिया को समस्त प्रजातियों का उद्गम स्थल माना था। ग्रिफिथ टेलर महोदय का मानना था कि जितनी भी प्रजातियां ना, उन सभी का जो उद्गम स्थल है वो कहाँ पर है प्यारे साथियों? मध्य एशिया में है। कहाँ पर है? मध्य एशिया में। इसके अलावा ग्रिफिथ टेलर ने एक और बात बोली थी, वो बात ये बोली थी प्यारे साथियों कि जो प्रजातियां सबसे पहले उत्पन्न हुई थी वो अपने उत्पत्ति स्थल से आज सबसे ज्यादा दूर हैं। दोबारा से मैं रिपीट कर रहा हूं, ग्रिफिथ टेलर महोदय ने कहा था कि जो प्रजातियां जहां पर सबसे पहले उद्भव हुआ था, जिन प्रजातियों का, भाई जिन प्रजातियों का जहां पर सबसे पहले उद्भव हुआ था वो प्रजातियां आज अपने उद्गम स्थल से सबसे ज्यादा दूर हैं। अब मैं इसको एक डायग्राम से समझा देता हूं, फिर आपको ये अच्छे से याद हो जाएगा। जैसे ये हमारी दुनिया है, इस दुनिया में यह मध्य एशिया है, यहाँ पर एक प्रजाति का विकास हुआ। ग्रिफिथ टेलर महोदय ने जिस तरीके से माना ना उस तरीके से बता रहा हूं मैं। ये मध्य एशिया में एक प्रजाति का विकास हुआ, धीरे धीरे और भी प्रजातियों का विकास होता गया। तो ये प्रजाति है ना वो आज अपने उद्गम स्थल से क्या है, सबसे ज्यादा दूर है, ये माना था ग्रिफिथ टेलर महोदय ने। तो ग्रिफिथ टेलर महोदय का मानना था कि सबसे पहले विकसित प्रजाति आज अपने उद्गम स्थल से सबसे ज्यादा दूर है। जो प्रजातियां सबसे पहले विकसित हुई वह उद्गम स्थल से दूर महाद्वीपों की पेटियों में पाई जाती है। जो प्रजाति सबसे बाद में विकसित हुई वह मध्य एशिया के पास ही पाई जाती है। ठीक है, जो प्रजाति सबसे पहले पाई गई थी वो आज अपने उद्गम स्थल से सबसे ज्यादा दूर है, और जो प्रजाति सबसे बाद में पाई गई है वो अपने उद्गम स्थल के बिल्कुल समीप है। और ग्रिफिथ टेलर महोदय ने सभी समस्त प्रजातियों का जो उद्गम स्थल वो किसको माना है? मध्य एशिया को माना है। ग्रिफिथ टेलर महोदय ने कपाल सूचकांक और बालों की बनावट के आधार पर प्रजातियों को कुल सात भागों में विभाजित किया है। रिपीट करो, ग्रिफिथ टेलर महोदय ने बालों की बनावट और कपाल सूचकांक के आधार पर प्रजातियों को सात भागों में विभाजित किया। अब हम बात करते हैं इसमें सबसे पहले निग्रिटो प्रजाति के बारे में। विश्व की सबसे प्राचीन प्रजाति मानी जाती है। प्यारे साथियों, जो निग्रिटो प्रजाति है वो दुनिया की सबसे प्राचीन प्रजाति मानी जाती है।
निग्रिटो प्रजाति के लोग अफ्रीका के भूमध्य रेखीय वनों, जिनको हम कांगो बेसिन बोलते हैं, श्रीलंका, मलाया, दक्षिणी पूर्वी द्वीप समूह, अंडमान निकोबार द्वीपों में पाए जाते हैं। तो ग्रिफिथ टेलर महोदय के अनुसार सबसे प्राचीनतम प्रजाति कौन सी है? निग्रिटो है। ग्रिफिथ टेलर महोदय के अनुसार सबसे पहले विकसित प्रजाति कौन सी है? निग्रिटो प्रजाति है। फिलहाल में प्यारे साथियों निग्रिटो प्रजाति कहाँ पर निवास कर रही है? प्यारे साथियों ये अफ्रीका के भूमध्य रेखीय क्षेत्र जिसको हम कांगो बेसिन बोलते हैं, श्रीलंका में, मलाया में, दक्षिण पूर्वी द्वीप समूह में और अंडमान निकोबार में पाई जाती है। निग्रो निग्रिटो प्रजाति के पश्चात प्यारे साथियों निग्रो प्रजाति का उद्भव हुआ। सबसे पहले निग्रिटो प्रजाति का उद्गम हुआ। निग्रिटो प्रजाति के पश्चात प्यारे साथियों निग्रो प्रजाति का उद्गम हुआ। अब निग्रो प्रजाति के लोग उष्णकटिबंधीय अफ्रीका के पूर्वी भाग मतलब सूडान, गिनी तटीय प्रदेश और दक्षिणी पूर्वी एशिया के द्वीपों जैसे न्यू गिनी में मिलते हैं। तो आपको केवल इतना याद रखना है कि सबसे पहले निग्रिटो प्रजाति आई, निग्रिटो प्रजाति के बाद में निग्रो प्रजाति आई। अब ये जो निग्रो प्रजाति है वो सूडान में, गिनी में और इसके अलावा न्यू गिनी या दक्षिण पूर्वी एशिया के द्वीपों में निवास करती है। तो आपको याद रखना है निग्रो प्रजाति का विकास निग्रिटो के पश्चात हुआ। फिलहाल में निग्रो प्रजाति गिनी, न्यू गिनी और सूडान में निवास करती है। अब हम बात करते हैं ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति के बारे में। यह सबसे लंबे सिर वाली प्रजाति है। निग्रेट सॉरी ऑस्ट्रेलाइड जो प्रजाति है वो सबसे लंबे सिर वाली प्रजाति है। इसकी उत्पत्ति तीसरे नंबर पर हुई थी। सबसे पहले निग्रिटो प्रजाति, उसके पश्चात निग्रो प्रजाति और फिर ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति का विकास हुआ था। ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति पूरे ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में फैली हुई है, ये बात आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है। मध्य और दक्षिणी भारत में भी ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति ही पाई जाती है। तो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति लंबे सिर वाली प्रजाति है। उद्गम के आधार पर यह तीसरा नंबर रखती है। पहले नंबर पर निग्रिटो है, दूसरे पर निग्रो है, तीसरे पर ऑस्ट्रेलाइड है। ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति आज पूरे ऑस्ट्रेलिया में फैली हुई है, साथ ही साथ ये मध्य और दक्षिणी भारत में फैली हुई है। अब हम बात करते हैं भूमध्य सागरीय प्रजाति के बारे में। भूमध्य सागरीय प्रजाति के लोग लंबे सिर वाले होते हैं, तो ये बात आपको नहीं याद करनी कि लंबे सिर वाले होते हैं, हमें केवल इतना याद रखना है कि सबसे लंबे सिर किसके होते हैं, ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति के होते हैं। तो भूमध्य सागरीय प्रजाति के लोग प्यारे साथियों ये उत्पत्ति के आधार पर कौन सी, पहले निग्रिटो, दूसरी निग्रो, तीसरो ऑस्ट्रेलियाइड हो गई, चौथी प्यारे साथियों भूमध्य सागरीय हो गई। इस प्रजाति का विस्तार भूमध्य सागर के निकटवर्ती क्षेत्र में पाया जाता है, यह बात आपको ध्यान में रखनी है।
ठीक है, इसके अलावा ये उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, उत्तरी भारत और ऑस्ट्रेलिया में भी इसका प्रतिनिधित्व पाया जाता है। तो बस आपको इतना याद रखना है कि भूमध्य सागरीय प्रजाति भूमध्य सागर के निकटवर्ती क्षेत्र में साथ ही साथ उत्तरी भारत में पाई जाती है। बस इतना याद कर लो, अदरवाइज आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो जो भूमध्य सागरीय प्रजाति है वो कहाँ कहाँ पाई जा रही है प्यारे साथियों? भूमध्य सागर के निकटवर्ती क्षेत्र में पाई जा रही है और इसके अलावा उत्तरी भारत में पाई जाती है। अब हम बात करते हैं नार्डिक प्रजाति के बाद बारे में। जो नार्डिक प्रजाति है ये मेरे प्यारे साथियों उत्तरी पश्चिमी यूरोप में पाई जाती है। नार्डिक प्रजाति आपको कहाँ देखने को मिलेगी? उत्तरी पश्चिमी यूरोप में देखने को मिलेगी। अब हम बात करते हैं अल्पाइन प्रजाति के बारे में। यह एक नवीन प्रजाति मानी जाती है। जो अल्पाइन प्रजाति है ये मेरे प्यारे लाडलो एक नवीन प्रजाति मानी जाती है। इस प्रजाति का जो निवास क्षेत्र है वो मध्य दक्षिण पूर्वी यूरोप है। जो अल्पाइन प्रजाति है यह सबसे नवीन प्रजाति मानी जाती है। अल्पाइन प्रजाति मध्य दक्षिण पूर्वी यूरोप में निवास करती है। अब हम बात करते हैं मंगोलाइड प्रजाति के बारे में। यह प्रजाति अल्पाइन समूह की सबसे बाद में विकसित नवीनतम प्रजाति है। अब यहाँ पर आपको दो बातें याद करनी है। सबसे नवीन प्रजाति है अल्पाइन प्रजाति, और अल्पाइन समूह की सबसे बाद में विकसित प्रजाति कौन सी है प्यारे साथियों? मंगोलाइड प्रजाति। यदि क्वेश्चन आ जाए कि सबसे नवीन प्रजाति कौन सी है तो वो अल्पाइन होगी। अल्पाइन समूह की सबसे बाद में विकसित प्रजाति कौन सी है? मंगोलाइड है। टेलर ने उत्तर अल्पाइन प्रजाति भी कहा है इसको। यह प्रजाति एशिया के मध्यवर्ती भाग में निवास करती है। अब हम बात करते हैं हेडन महोदय के अनुसार। 1924 में हेडन ने सिर के बालों की बनावट के आधार पर, सिर की बनावट के आधार पर, वर्ण के आधार पर, शारीरिक कद के आधार पर, नासिका के स्वरूप के आधार पर प्रजातियों का क्लासिफिकेशन किया था। तो हेडन महोदय ने सिर के बालों की बनावट के आधार पर, सिर की बनावट के आधार पर, वर्ण के आधार पर, शारीरिक कद के आधार पर और नासिका के स्वरूप के आधार पर प्रजातियों का क्लासिफिकेशन किया था। तो मैं रिपीट कर रहा हूं, हेडन महोदय ने बालों की बनावट के आधार पर, सिर की बनावट के आधार पर, वर्ण के आधार पर, शारीरिक कद के आधार पर और नासिका सूचकांक के आधार पर या नासिका स्वरूप के आधार पर प्रजातियों का क्लासिफिकेशन किया था। हेडन महोदय ने सिर के बालों की बनावट के आधार पर 1924 में प्रजातियों का क्लासिफिकेशन किया था। ठीक है, तो देखो यहां से क्वेश्चन किस तरीके से बन सकता है कि हेडन महोदय ने निम्न में से किसके आधार पर प्रजातियों का वर्गीकरण नहीं किया था। तो हेडन महोदय ने सिर के बालों के बनावट के आधार पर भी किया, सिर की बनावट के आधार पर भी किया, वर्ण के आधार पर भी किया, कद के आधार पर भी किया, नासिका के आधार पर भी किया। ठीक है, <clears throat> अब हेडन महोदय ने बालों की बनावट के आधार पर प्रजातियों का वर्गीकरण किया था, तो इसमें आपको मोटे मोटे तौर पर याद करना है प्यारे साथियों। छल्लेदार प्रजाति, तो छल्लेदार बाल किसके हैं? अफ्रीकन लोगों के हैं। तो अफ्रीकन लोगों के कैसे हैं प्यारे साथियों? छल्लेदार बाल है, फ्रिंगल टाइप के बाल हैं, ये मैं आपको कल बता चुका था। और अफ्रीका में नार्डिक प्रजाति रहती है जो कि निग्रिटो और निग्रो से संबंधित है। इसी तरीके से लहरदार बालों की बात की जाए तो जो कोकेसाइड प्रजाति के लोग हैं, जो ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति के लोग हैं, उनके लहरदार बाल होते हैं। और इसके अलावा प्यारे साथियों बात की जाए सीधे बालों के बारे में, तो जो मंगोलाइड प्रजाति के लोग हैं उनके सीधे बाल होते हैं। ये मैं आपको कल वाली क्लास में पिक्चर के बेस पर आपको समझा दिया था। क्रोबर महोदय ने त्वचा के आधार पर प्रजातियों का तीन भागों में क्लासिफिकेशन किया था। क्रोबर महोदय ने त्वचा के आधार पर प्रजातियों को तीन भागों में विभाजित किया। कोकेशियन प्रजाति को उन्होंने सफेद रंग की प्रजाति बताया, मंगोलाइड प्रजाति को पीले रंग की प्रजाति बताया और निग्रोइड प्रजाति को काले रंग की प्रजाति बताया। इन्होंने ये कोई स्पेशल बात नहीं बोली, इन्होंने डायरेक्टली बोल दिया अफ्रीका में काले लोग रहते हैं, निग्रिटो है। कोकेशियन प्रजाति यूरोप में गोरे रंग लोग रहते हैं, सफेद रंग होता है उनका, तो उनको कोकेशियन बोल दिया। और भाई मंगोलाइड प्रजाति जो एशिया में रहते हैं जिनका पीला रंग होता है, बस। अब हम बात करते हैं प्रजातियों को चार वर्ग समूह में विभाजित किया गया है। प्रजातियों को विश्व के विभिन्न भागों में पाई जाने वाली समस्त मानव प्रजातियों को उनकी उत्पत्ति, विकास, स्थानांतरण, प्रजाति मिश्रण के आधार पर चार वृहद समूह में विभक्त किया गया है। तो मैं एक बार रिपीट करता हूं प्यारे साथियों कि विश्व के विभिन्न भागों में पाई जाने वाली समस्त मानव प्रजातियों को उनकी उत्पत्ति, उनके विकास, उनके स्थानांतरण और प्रजाति मिश्रण के आधार पर चार प्रमुख वृहद समूह में विभाजित किया गया है, विभाजित किया गया है। अब सबसे पहले हम बात करते हैं निग्रोइड प्रजाति के बारे में। भाई चार वृहद प्रजाति समूह है जिसमें सबसे पहला आता है निग्रोइड प्रजाति। अब निग्रोइड प्रजाति के बारे में देखो प्यारे साथियों, पहला निग्रोइड प्रजाति मनुष्य की त्वचा का रंग, केश, नेत्रों का रंग काला होता है। प्यारे साथियों जो निग्रोइड प्रजाति के लोग हैं उनका, अब देखो निग्रोइड प्रजाति के संबंध में आपको केवल एक फोटो याद करनी है और वो फोटो याद करनी है अफ्रीका के लोगों की। अब आप अपने दिमाग में एक अफ्रीकन कैंडिडेट की फोटो लेके आओ, एक अफ्रीका का इंसान है उसकी फोटो अपने दिमाग में लेके आओ, तो क्या क्या आएगा भाई? अफ्रीका के लोगों का काला रंग बिल्कुल काला होता है, होठ बहुत मोटे मोटे होते हैं, उनके सिर बहुत चौड़े होते हैं, बाल फ्रिंगल टाइप के होते हैं। याद हो गई सारी बात।
आपको केवल इतना याद करना है कि निग्रोइड प्रजाति कहाँ पर रहती है, अफ्रीका में रहती है। अब आप अफ्रीका के किसी भी एक कैंडिडेट की फोटो डाउनलोड कर लो गूगल से, उस फोटो को गौर से देखो तो आपको देखने को मिलेगा कि निग्रोइड प्रजाति जो अफ्रीका के लोग हैं उनका रंग काला होता है, बालों का रंग काला होता है, नेत्र का रंग काला होता है, सिर में घुंघराले छल्लेदार लहरदार बाल होते हैं, इनकी नाक भी चौड़ी होती है, ठीक है, नाक भी चौड़ी होती है, होठ इनके मोटे मोटे होते हैं। सारी बात क्लियर हो गई। इनका सिर चौड़ा होता है। निग्रोइड प्रजाति मुख्यतः अफ्रीका में निवास करती है। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, जो सूडानी निग्रो प्रजाति है वो मेरे प्यारे साथियों सूडान के जंगलों में निवास करती है। निग्रो प्रजाति के सर्वाधिक स्पष्ट लक्षण सूडानी निग्रो में ही देखने को मिलते हैं। सूडान के जो जंगल हैं उनमें सूडानी निग्रो प्रजाति देखने को मिलती है। निग्रो प्रजाति के जो सर्वाधिक स्पष्ट लक्षण हैं वो मेरे प्यारे लाडलो सूडानी निग्रो में ही देखने को मिलते हैं। और इस सूडानी निग्रो को प्यारे साथियों निग्रो के रूप में भी जाना जाता है। तो बस आपको ध्यान रखना है, सूडानी निग्रो बोल दो चाहे निग्रो प्रजाति बोल दो, ये सूडान के जंगलों में रहती है। निग्रो प्रजाति के सर्वाधिक स्पष्ट लक्षण हमें इसी प्रजाति में देखने को मिलते हैं। अब हम बात कर लेते हैं निग्रिटो प्रजाति के बारे में या पिग्मी प्रजाति के बारे में। अब देखो यहाँ पर निग्रिटो या पिग्मी प्रजाति के बारे में बात करते हैं। ये अफ्रीका के कांगो बेसिन में पूर्वी द्वीप समूह के विभिन्न द्वीपों में निवास करती है। निग्रिटो या पिग्मी जाति है जो प्यारे साथियों अफ्रीका के कांगो बेसिन में और पूर्वी द्वीप समूह में देखने को मिलती है। उसके बाद हम बात करें बुशमैन के बारे में। अफ्रीका के कालाहारी मरुस्थल में बुशमैन जनजाति देखने को मिलती है। आपको इतना याद रखना है कि बुशमैन कहाँ देखने को मिलती है, अफ्रीका के कालाहारी मरुस्थल में। नीलोटिक निग्रो जो कि उत्तरी पूर्वी अफ्रीका में देखने को मिलती है, इसको चाहे आप याद मत करो, अदरवाइज आप ज़्यादा कंफ्यूज हो जाओगे। महासागरीय निग्रो को भी आप मत याद करो, और चाहो तो याद भी कर सकते हो इसको, जो कि न्यूगिनी और मलेशिया में निवास करती है। जो महासागरीय निग्रो है प्यारे साथियों, न्यूगिनी और मलेशिया में निवास करती है, और चाहे आप मत याद करो इसे।
अमेरिकी निग्रो जो कि नई दुनिया अमेरिका की खोज के बाद स्थानांतरित होकर यूरोपीय लोग उत्तरी तथा दक्षिणी अमेरिका में बस गए। अब अमेरिकी निग्रो किन्हें कहते हैं? नई दुनिया अमेरिका की खोज की खोज के बाद स्थानांतरित होकर यूरोपीय लोग उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका में जाकर बस गए, जिन्हें अमेरिकी निग्रो कहते हैं। तो अमेरिकी निग्रो कौन है प्यारे साथियों? कि जब नई दुनिया अमेरिका की खोज हुई तो कुछ यूरोप के लोग जाकर अमेरिका में या नई अमेरिका में या नई दुनिया में जाकर बस गए, उन्हें ही अमेरिकी निग्रो कहा जाने लग गया। अब हम बात करते हैं ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति के बारे में, जिसको हम ओसेनियाई प्रजाति के नाम से भी जाने जाते हैं। ये मुख्यतः ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में निवास करते हैं। ठीक है, जो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति है प्यारे साथियों, जिसको हम ओसेनियाई प्रजाति के नाम से भी जानते हैं, ये ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में निवास करती है। ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति के समान किंतु उससे पूर्व विकसित होने वाले मानव समूह को आधे ऑस्ट्रेलाइड कहा जाता है। दक्षिणी भारत में द्रविड़, श्रीलंका की वेदा, जापान की आइनू या कुरिल प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति के प्रकार हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है प्यारे साथियों। अब देखो, आधे ऑस्ट्रेलाइड को हम प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड भी कहते हैं। पहली बात तो यह ध्यान रखना कि जो आधे ऑस्ट्रेलाइड है इसे ही प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड कहा जाता है। ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति के समान किंतु उससे पूर्व विकसित होने वाले मानव समूह को हम प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति कहते हैं। तो मैं एक बार बता देता हूं आपको, प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति क्या है कि वो प्रजाति जो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति के समान विशेषताएं रखती है, जो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति के समान गुण रखती है, लेकिन जिस प्रजाति का विकास ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति से पहले हो चुका था। दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, एक ऐसी प्रजाति जो गुण और विशेषता के आधार पर बिल्कुल सेम टू सेम ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति है, लेकिन इसका विकास ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति से पूर्व हो गया था, जिसकी वजह से इसे प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति कहते हैं। दक्षिणी भारत की द्रविड़ प्रजाति है, श्रीलंका की वेदा प्रजाति है, जापान की आइनू है और कुरिल है। जापान की जो आइनू है इसे ही कुरिल कहते हैं, श्रीलंका की वेदा है, दक्षिण भारत की द्रविड़ है। ये तीनों की तीनों प्रजाति किससे संबंधित है प्यारे साथियों? प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति संबंधित है। कोकेसाइड प्रजाति, अब कोकेसाइड प्रजाति प्यारे साथियों यूरोपीय महाद्वीप में निवास करती है। अब आप एक गूगल से फोटो डाउनलोड करो, अब भी यूरोपियन लोगों की, मतलब अंग्रेजों की एक फोटो डाउनलोड करो। जब आप अंग्रेजों की फोटो डाउनलोड करोगे, उसको गौर से देखो, जब आप उसको गौर से देखोगे तो प्यारे साथियों आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा कि उनके जो बाल है वो ब्राउन ब्राउन है, थोड़े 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 थोड़ा लाल रंग लिए हुए हैं। उनका जो स्किन का कलर है वो सफेद है, सफेद ही लिया हुआ है। उनके जो सिर है वो क्या है, लंबे हैं, क्या है, सिर लंबे हैं।
कोकेसाइड प्रजाति यूरोप, दक्षिणी एवं दक्षिण पश्चिमी एशिया व उत्तरी अफ्रीका में निवास करती है। कोकेसाइड प्रजाति यूरोपीय महाद्वीप की मुख्य प्रजाति है। कोकेसाइड प्रजाति प्यारे साथियों यूरोप, दक्षिणी एवं दक्षिणी पश्चिमी एशिया तथा उत्तरी अफ्रीका में निवास करती है। अब इसकी जो विशेषताएं, मेन मेन विशेषता तो मैं आपको बता चुका, बाकी और भी इसकी विशेषताएं जानना चाहते हो आप, थोड़ा बहुत ज़्यादा डिटेल से पढ़ना चाहते हो तो यहाँ से पढ़ सकते हो। बाकी जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण थी कि इनका त्वचा का रंग सफ़ेद होता है, इनका सिर जो कापालिक सूचकांक वो लंबा होता है। इसके अलावा मेरे प्यारे साथियों <clears throat> इनके जो बाल है वो लहरदार होते हैं। ये मैं आपको कल भी बता दिया था और ये मैं आज भी बता दिया हूँ आपको। अब हम बात करते हैं यहाँ पर प्यारे साथियों नार्डिक प्रजाति, इसे हम बाल्टिक प्रजाति भी कहते हैं। यह प्रजाति मुख्य रूप से उत्तरी पश्चिमी यूरोपीय बाल्टिक क्षेत्र, स्कैंडिनेविया, बाल्टिक क्षेत्र या उत्तरी जर्मनी में पाई जाती है। तो नार्डिक प्रजाति प्यारे साथियों, नार्डिक प्रजाति को हम बाल्टिक प्रजाति भी कहते हैं। यह प्रजाति मुख्य रूप से उत्तर पश्चिमी यूरोप मतलब बाल्टिक क्षेत्र के आसपास का क्षेत्र, स्कैंडिनेविया या फिर उत्तरी जर्मनी में निवास करती है। तो नार्डिक प्रजाति प्यारे साथियों, जिसको हम बाल्टिक प्रजाति भी कहते हैं, जो कि बाल्टिक क्षेत्र के आसपास निवास करती है। बाल्टिक क्षेत्र के आसपास का क्षेत्र हो गया, उत्तरी पश्चिमी यूरोप हो गया, स्कैंडिनेविया हो गया और उत्तरी जर्मनी हो गया। उसके बाद हम बात करते हैं अल्पाइन प्रजाति के बारे में। मध्य एवं दक्षिण पूर्वी यूरोप में अल्पाइन लोग, लोग निवास करते हैं। ये अत्यंत नवीन प्रजाति है। तो जो अल्पाइन प्रजाति है प्यारे साथियों, बिल्कुल अत्यंत नवीन प्रजाति है। अल्पाइन प्रजाति के लोग मध्य एवं दक्षिण पूर्वी यूरोप में निवास करते हैं। अल्पाइन प्रजाति के लोग मध्य एवं दक्षिण पूर्वी यूरोप में निवास करते हैं। यह बहुत ही नवीनतम प्रजाति है। दिनारिक प्रजाति जो कि आल्प्स क्षेत्र में निवास करती है। इंडो द्रविड़ प्रजाति जो कि दक्षिणी भारत श्रीलंका में निवास करती है। इंडो द्रविड़ कहाँ पर निवास करती है? दक्षिणी भारत और श्रीलंका में निवास करती है। अब हम बात करते हैं मंगोलाइड प्रजाति के बारे में। मंगोलाइड प्रजाति प्यारे साथियों अमेरिका और एशिया दोनों में निवास करती है। तो मंगोलाइड प्रजाति को एशियाई अमेरिकाई प्रजाति के नाम से जाना जाता है। जो मंगोलाइड प्रजाति है इसे मेरे प्यारे लाडलो एशियाई अमेरिकी प्रजाति के नाम से जाना जाता है। ग्रिफिथ टेलर के अनुसार यह सबसे नवीन और बाद की अल्पाइन प्रजाति है।
अब प्यारे साथियों, आपको मंगोलाइड प्रजाति के लिए आपका अपना चेहरा देखना है। आपका रंग कैसा है? घमवा रंग का है, थोड़ा पीला है, ठीक है। दूसरा, आपका जो कपाल सूचकांक मध्य है, आपके जो बाल है वो बिल्कुल सीधे हैं, जो मैं आपको कल भी बता दिया था और मैं आपको आज भी बता दिया। मंगोलाइड प्रजाति मुख्यतः एशिया के उत्तरी मध्यवर्ती पूर्वी क्षेत्रों में पाई जाती है। दोनों अमेरिका, उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका में पाई जाती है। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया में भी पाई जाती है। तो जो मंगोलाइड प्रजाति है प्यारे साथियों, उत्तरी दक्षिणी अमेरिका में, एशिया के उत्तर मध्यवर्ती भाग में, पूर्वी भाग में पाई जाती है और ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है। तो दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, मंगोलाइड प्रजाति कहाँ कहाँ पाई जाती है? एशिया के मध्यवर्ती भाग में पाई जाती है, उत्तरी भाग में पाई जाती है, पूर्वी भाग में पाई जाती है, उत्तरी दक्षिणी अमेरिका में पाई जाती है और ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है। रेड इंडियन, रेड इंडियन मेरे प्यारे साथियों कहाँ पर पाए जाते हैं? उत्तरी अमेरिका में पाए जाते हैं। रेड इंडियन उत्तरी अमेरिका में पाए जाते हैं, जो कि मंगोलाइड प्रजाति से संबंधित हैं। भारत में संसार की अधिकांश प्रजातियों की प्रतिनिधित्व मूल प्रजाति या मिश्रित प्रजाति के रूप में विद्यमान है। प्यारे साथियों, भारत में विश्व की समस्त प्रजातियां या तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली तरीके से विद्यमान हैं। भारत में संसार की अधिकांश प्रजातियों की प्रतिनिधित्व मूल प्रजाति या मिश्रित प्रजाति के रूप में यहाँ पर विद्यमान है। अब हम बात करते हैं भारत की मानव प्रजातियों का वर्गीकरण। प्रजातियों के मिश्रण के कारण भारत की जनसंख्या में प्रजातीय वर्गों का निर्धारण एक जटिल समस्या है। भारत की मानव प्रजातियों का अध्ययन करने वाले विद्वानों में रिजले, हेडल, हट्टन और गुहा चार थे। तो प्यारे साथियों, भारत की जो मानव प्रजातियां हैं उनका क्लासिफिकेशन करने वाले टोटल चार विद्वान थे, जिसमें एक का नाम रिजले महोदय था, दूसरा हेडन थे, तीसरा हट्टन थे और चौथा गुहा थे। तो आपको याद करना है अच्छे से कि भारत की मानव प्रजातियों का वर्गीकरण करने वाले टोटल चार विद्वान, जिसमें एक रिजले, दूसरे हेडन, तीसरे हट्टन और चौथे गुहा महोदय हैं। अब सबसे पहले हम बात करते हैं मेरे प्यारे लाडलो रिजले के बारे में। सर हर्बर्ट रिजले ने भारत प्रजातियों को सर्वप्रथम 1909 में टोटल सात भागों में विभाजित किया था। ठीक है, तो हर्बर्ट रिजले महोदय ने भारतीय प्रजातियों को सर्वप्रथम 1909 में सात भागों में विभाजित किया था। मैं एक बार रिपीट कर देता हूं, सर हर्बर्ट रिजले ने भारतीय प्रजातियों का सर्वप्रथम 1909 में सात भागों में क्लासिफिकेशन किया था। अब ये सात के सात भाग आपको याद करने हैं। इंडो आर्यन है, द्रविड़ है, मंगोलाइड है, आर्य द्रविड़ है, मंगोल द्रविड़ है, साइथो द्रविड़ है और तुर्को ईरानी है।
अब हम बात करते हैं हेडन महोदय। हेडन महोदय ने भारतीय प्रजातियों को टोटल आठ भागों में विभाजित किया था। अब हम बात करते हैं हट्टन महोदय। जे एच हट्टन ने समस्त भारत की प्रजातियों में निग्रिटो, जो अब अल्प अत्यल्प संख्या में विद्यमान है, को सर्वप्राचीन एवं अल्पाइन को नवीनतम प्रजाति माना था और भारतीय प्रजातियों को टोटल पाँच भागों में विभाजित किया था। तो हट्टन महोदय ने प्यारे साथियों 1931 में, हट्टन महोदय ने 1931 में भारत की प्रजातियों को पाँच भागों में विभाजित किया था, जिसमें उन्होंने निग्रिटो प्रजाति को सबसे प्राचीन और अल्पाइन प्रजाति को सबसे नवीन बताया था। अब हम बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण है गुहा का वर्गीकरण। डॉक्टर बी एस गुहा ने भारतीय मानव प्रजाति का वर्गीकरण उनके शारीरिक लक्षणों पर वैज्ञानिक तथ्यों का सहारा लेते हुए तार्किक ढंग से प्रस्तुत किया, जिसका प्रकाशन जनसंख्या में प्रजातीय तत्व नाम से 1944 में किया। गुहा ने समस्त भारतीय जनसंख्या को छह भागों में विभाजित किया। तो प्यारे साथियों, डॉक्टर बी एस गुहा ने 1944 में भारतीय प्रजातियों को टोटल छह भागों में विभाजित किया और इन्होंने जो भारतीय प्रजातियों का क्लासिफिकेशन किया था उसको इन्होंने अपनी खुद की एक किताब जनसंख्या में प्रजातीय तत्वों में प्रकाशित किया। तो अब ध्यान से सुनना, डॉक्टर बी एस गुहा ने शारीरिक लक्षणों के आधार पर 1944 में भारतीय प्रजातियों को कुल छह भागों में विभाजित किया था। ठीक है, कितने भागों में विभाजित किया था? टोटल छह भागों में विभाजित किया था। किसके आधार पर? शारीरिक लक्षणों के आधार पर। बी एस मोदा ने जब 1944 में शारीरिक लक्षणों के आधार पर प्रजाति को छह भागों में विभाजित किया तो उसको किसमें प्रकाशित किया? अपनी किताब जनसंख्या में प्रजातीय तत्वों में। अब हम बात कर लेते हैं भारत की कुछ प्रजातियाँ, मानव प्रजातियाँ, उनके बारे में हम थोड़ा-थोड़ा पढ़ लेते हैं। अब यहाँ से आप थोड़ा-थोड़ा याद कर सकते हो चाहो तो, अदरवाइज कंफ्यूज हो जाओगे, बहुत डीपली नहीं याद करना है। जैसे निग्रिटो प्रजाति है, प्यारे साथियों, निग्रिटो प्रजाति है जो अंडमान निकोबार में निवास करती है, श्रीलंका में निवास करती है, अफ्रीका में निवास करती है। इसके अलावा प्यारे साथियों आप इनको तो सभी को याद कर लेना, मैन मैन को। देखो इसमें आपको कौन कौन सा याद करना है मैं बता देता हूँ। निग्रिटो याद करना है, ठीक है, बस केवल आपको ये वाला पोर्शन याद करना है कि कहाँ कहाँ निवास करती है। निग्रिटो के बारे में पढ़ना है, ठीक है, ये सारी बातें। निग्रो के बारे में पढ़ना है, ये सारी बातें। ऑस्ट्रेलियाइड के बारे में पढ़ना है, ये सारी बातें। नार्डिक के बारे में पढ़ना है, ये सारी बातें। अल्पाइन के बारे में पढ़ना है, ये सारी बातें। मंगोलाइड के बारे में पढ़ना है, ये सारी बातें। मतलब आपको मेडिटेरियन, चाहे आप चाहो तो इसको भी पढ़ सकते हो, भूमध्य सागरीय प्रजाति है, तो आपको इनका जो आवास क्षेत्र वो सारा सारा याद करना है।
ठीक है, इनका जो आवास क्षेत्र वो आपको अच्छे से याद करना है। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कोकेसाइड प्रजाति, निग्रोइड प्रजाति और मंगोलाइड प्रजातियों के बारे में। देखो कोकेसाइड प्रजाति प्यारे साथियों यूरोप, अफ्रीका और एशिया में निवास करती है। निग्रोइड प्रजाति अफ्रीका, एशिया और प्रशांत महासागर के द्वीपों में निवास करती है। और मंगोलाइड प्रजाति प्यारे साथियों एशिया, प्रशांत महासागर के द्वीप, उत्तरी दक्षिणी अमेरिका में निवास करती है। ठीक है, ये बात आपको बहुत अच्छे से याद करना है। अब यहाँ पर हम एक एक करके पढ़ते हैं, बस इन तीनों को आप अच्छे से याद कर लो कि कोकेसाइड प्रजाति में यूरोप, अफ्रीका, एशिया में है, निग्रोइड प्रजाति अफ्रीका, एशिया, प्रशांत महासागर के द्वीपों में, मंगोलाइड प्रजाति एशिया, प्रशांत महासागर के द्वीप व उत्तरी दक्षिणी अमेरिका में है। अब इसमें आपको कुछ कुछ बातें हैं जो अच्छे से याद करनी है। देखो सबसे पहले तो आपको याद करना है विशुद्ध निग्रो प्रजाति जो कि पश्चिमी अफ्रीका के गिनी तटीय क्षेत्र में निवास करती है। बांटू प्रजाति जो कि मध्य और दक्षिणी अफ्रीका में पाए जाते हैं। जो जो मैं बताऊं वो वो केवल पढ़ लेना, बाकी सारी चीजों को आपको नहीं पढ़ना है यहाँ पर। एस्किमो, चुकची, याकुत, सोमोइड ये प्रजातियां मंगोलाइड प्रजाति से संबंधित हैं। ठीक है, एस्किमो है, चुकची है, याकुत है, सोमोइड है, ये सभी प्रजातियां प्यारे साथियों किससे संबंधित है? मंगोलाइड से संबंधित है। कोरियाक भी किससे संबंधित है? मंगोलाइड से संबंधित है। अब हम बात करते हैं बुशमैन। बुशमैन प्यारे साथियों निग्रोइड प्रजाति से संबंधित है जो कि कालाहारी मरुस्थल में निवास करती है। होटेंटोट प्रजाति जो कि दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका में निवास करती है, ये बात आपको ध्यान रखना है। बुशमैन के मुख्य नरजातीय समूह को हम खुआई या सान कहते हैं। होटेंटोट के नरजातीय समूह को प्यारे साथियों खोई खोई कहा जाता है। तो आपको ये वाला पोर्शन पूरा पूरा अच्छे से याद करना है। अब इसके अलावा मेरे प्यारे साथियों पिग्मी जो कि कांगो बेसिन में निवास करते हैं, अफ्रीका के कांगो बेसिन में पिग्मी जनजाति निवास करती है, ये आपको याद करना है। सेमांग मलेशिया में, एटा फिलीपींस में, तारिपो न्यू गिनी में है, पापुआ न्यू गिनी में है, मलेनेशियन मलेनेशिया द्वीप में है। मलाया मंगोलाइड दक्षिणी चीन, इंडोचीन, म्यांमार, थाईलैंड, मलाया प्रायद्वीप, जापान इत्यादि की प्रमुख प्रजाति है। चाहो तो आप इसको याद कर लेना, अदरवाइज इसको स्किप भी कर देना। इंडोनेशिया मंगोलाइड इंडोनेशिया में निवास करती है। अमेरिकी इंडियन जो कि उत्तरी, मध्य और दक्षिणी अमेरिकी क्षेत्र में निवास करते हैं। तो देखो प्यारे साथियों, इस टेबल में आपको क्या क्या याद करना है। एक तो ये वाला पोर्शन याद करना है, ठीक है, ये वाला। इसके अलावा प्यारे साथियों आपको ये वाला याद करना है, मंगोलाइड से संबंधित है। विशुद्ध निग्रो याद करना है, बांटू याद करना है। विशुद्ध निग्रो और बांटू किससे संबंधित है? निग्रोइड से संबंधित है। बुशमैन आपको कंप्लीट याद करना है। ये वाला पोर्शन आपको कंप्लीट याद करना है। ये वाला आपको कंप्लीट याद करना है, बस। इसके अलावा आप कुछ भी मत पढ़ो इसमें से। नार्डिक स्कैंडिनेविया, उत्तरी जर्मनी, उत्तरी फ्रांस एवं नीदरलैंड, बेल्जियम एवं ब्रिटिश द्वीप समूह के कुछ क्षेत्रों में पाई जाती है। अल्पाइन मध्य यूरोप में फ्रांस के यूराल पर्वतीय क्षेत्र में पाई जाती है। इंडो द्रविड़ मध्य एवं दक्षिणी भारत में पाई जाती है। पोलिनेशियन प्रशांत महासागर के पोलिनेशियन द्वीप समूह में पाई जाती है। आइनू जापान में पाई जाती है। दिनारिक दिनारिक आल्पस क्षेत्र में पाई जाती है। तो इन सभी को आप अच्छे से याद कर लेना। अब हम पढ़ते हैं धर्म के बारे में। देखो धर्म के बारे में बहुत सारी चीज़ों को नहीं पढ़ना है। धर्म के बारे में एक चीज़ थी सबसे महत्वपूर्ण, वो कहाँ पर है? देखो विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या ईसाई धर्म का अनुयायी है। विश्व की लगभग तीस परसेंट जनसंख्या ईसाई धर्म से संबंधित है। ये दोनों लाइन ये याद कर लो। विश्व का सबसे बड़ा धर्म कौन सा है प्यारे साथियों? ईसाई धर्म है। दूसरा सबसे बड़ा धर्म कौन सा है? इस्लाम है। विश्व का सबसे बड़ा धर्म कौन सा है? ईसाई धर्म। दूसरा कौन सा है? इस्लाम धर्म है। इस्लाम धर्म एकेश्वरवाद को मानता है। जो इस्लाम धर्म है वो मेरे प्यारे साथियों एकेश्वरवाद को मानता है। पहला सबसे बड़ा ईसाई धर्म है, दूसरा इस्लाम धर्म है। उसके बाद हम बात करते हैं हिंदू धर्म। हिंदू धर्म भारत का सबसे प्राचीन एवं महत्वपूर्ण धर्म है। अनुयायियों की संख्या की दृष्टि से ईसाई इस्लाम के बाद यह है विश्व का तीसरा सबसे बड़ा धर्म है। तो सबसे बड़ा धर्म है प्यारे साथियों ईसाई, फिर इस्लाम और फिर हिंदू है। ईसाई, इस्लाम और हिंदू।
उसके बाद पांचवा धर्म है प्यारे साथियों बौद्ध। तो सबसे बड़ा है ईसाई, फिर इस्लाम, फिर हिंदू और फिर बौद्ध। उसके बाद आता है प्यारे साथियों यहूदी। तो सबसे बड़ा कौन सा हुआ? ईसाई, फिर इस्लाम, फिर हिंदू, फिर बौद्ध और फिर यहूदी। यहूदी धर्म का उद्भव कहाँ पर हुआ था? तेरहवीं शताब्दी में जेरूसलेम में हुआ था। ये बात भी आप याद कर लेना। सबसे बड़ा धर्म है ईसाई, फिर इस्लाम, फिर हिंदू, फिर बौद्ध, फिर यहूदी। यहूदी धर्म का जन्म कहाँ पर हुआ था प्यारे साथियों? जेरूसलेम में हुआ था। अब सिंटो धर्म, चीनी धर्म, इनको आप चाहो तो पढ़ लेना, चाहो तो जरूरी भी नहीं है। वैसे हंड्रेड परसेंट एग्जाम ओरिएंटेड नहीं है ये चीज़ें, इसलिए मैं इनको यहाँ पर नहीं कंप्लीट करवा रहा। तो सोशल कल्चर ज्योग्राफी में इतना ही बहुत महत्वपूर्ण है जो हमने कवर कर लिया है। बाकी डिटेल से पढ़ना चाहते हो तो मैंने ये पीडीएफ दे दी, इसका प्रिंट निकलवा लेना और इसमें कुछ कुछ चीज़ें जो पढ़ लेना, क्योंकि इसमें अब समझाने का कुछ था नहीं, इसलिए यहाँ पर हमने समझाने पर बहुत ज़्यादा फोकस नहीं किया है, क्योंकि समझाने का कुछ था ही नहीं, यहाँ पर तो केवल फैक्ट ही फैक्ट है, ठीक है। और फैक्ट भी इतने ज़्यादा है कि कंफ्यूज करने वाले हैं। अब मिलते हैं हम कल वाली क्लास में दूसरी यूनिट के साथ। ये सोशल कल्चर ज्योग्राफी के ज्योग्राफर हैं, इसको मैं कल एक बार कंप्लीट करवा दूंगा, और चलो एक बार अब भी कंप्लीट कर लेते हैं इसको, कल क्यों, ये बहुत ज़्यादा है, कल ही कंप्लीट करेंगे, आज तो नहीं हो पाएगा ये। चलो पढ़ लेते हैं अब भी। कोबर महोदय जो कि अमेरिका के थे, हैंडबुक ऑफ the Indian. देखो कोबर महोदय कहाँ के थे? अमेरिका के थे। Handbook of the Indians of California, configuration of culture growth, इसको मत याद करना, ये वाली बुक याद कर लेना कि handbook of the Indians of California A L Kober महोदय की किताब है। प्रजातियों का वर्गीकरण किया था इन्होंने, प्रजातियों की एक परिभाषा दी थी, चाहो तो आप इसको याद कर लेना। कोबर ने त्वचा के रंग के आधार पर मानव प्रजातियों को तीन मुख्य भागों में और ग्यारह उप प्रकारों में विभाजित किया था। तो कोबर महोदय अमेरिका के थे। हैंडबुक ऑफ the Indians इनकी किताब का नाम है, handbook of the Indians of California. मानव प्रजातियों का वर्गीकरण किया इन्होंने। कोबर ने त्वचा के रंग के आधार पर प्रजातियों को तीन मुख्य और ग्यारह उपभागों में विभाजित किया। डार्विन महोदय ब्रिटेन के प्रकृतिवादी विज्ञान वैज्ञानिक थे। The origin of species इनकी किताब का नाम है। तो चार्ल्स डार्विन महोदय ब्रिटेन के थे। The origin of species इनकी किताब का नाम है। डार्विन के अनुसार मानव का विकास तीन संस्तर के जीवों से होता है।
अब ये आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है प्यारे साथियों कि डार्विन के अनुसार मानव का विकास तीन स्तर के जीवों से होता है। पहला रूपांतरण है, दूसरा अनुकूलन है और तीसरा प्राकृतिक चयन है। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है प्यारे साथियों, ये यहाँ से कई बार क्वेश्चन बन चुका है, यहाँ से कई बार क्वेश्चन बन चुका है। तो डार्विन महोदय के अनुसार मानव का विकास तीन स्तरों से हुआ है। पहला है रूपांतरण, दूसरा अनुकूलन और तीसरा प्राकृतिक चयन। हक्सले महोदय ब्रिटेन के हैं, ये भी चार्ल्स डार्विन के सहयोगी थे। बालों की बनावट के आधार पर इन्होंने मानव प्रजातियों को पांच भागों में विभाजित किया। तो हक्सले महोदय ब्रिटेन के थे, बालों की बनावट के आधार पर इन्होंने प्रजातियों को पांच भागों में विभाजित किया। अब हम बात करते हैं हेडन महोदय के बारे में, जो कि ब्रिटेन के थे। इनको मत याद करना, इतने महत्वपूर्ण नहीं है। हेडन महोदय ब्रिटेन के थे। रेस ऑफ मैन इनकी किताब का नाम था। भौगोलिक वितरण के आधार पर इन्होंने भारतीय प्रजातियों को आठ भागों में विभाजित किया था। बालों की बनावट के आधार पर इन्होंने प्रजातियों को तीन भागों में विभाजित किया था। तो हेडन महोदय ब्रिटेन के थे। रेस ऑफ मैन इनकी किताब का नाम है। भौगोलिक वितरण के आधार पर भारतीय प्रजातियों को आठ भागों में विभाजित किया और बालों की बनावट के आधार पर प्रजातियों को तीन भागों में विभाजित किया। उसके बाद ग्रिफिथ टेलर बहुत महत्वपूर्ण है। ग्रिफिथ टेलर अमेरिका के समाजशास्त्री और मानव शास्त्री थे। ये दोनों बातें याद करना है। रेशियल ज्योग्राफी इनकी किताब का नाम है। प्रजातियों की परिभाषा दी कि मानव प्रजाति नस्ल को प्रकट करती है, न कि सभ्यता को। ये डेफिनेशन आपको याद करना है प्यारे साथियों। ग्रिफिथ टेलर महोदय ने प्रजातियों की डेफिनेशन दी थी कि मानव प्रजाति नस्ल को प्रकट करती है, न कि सभ्यता को। टेलर ने 1919 में बालों की बनावट व शिरस्य सूचकांक के आधार पर प्रजातियों को सात भागों में विभाजित किया। टेलर ने प्रजातियों की उत्पत्ति से संबंधित प्रवास कटिबंध सिद्धांत या जोन स्टेटा थ्योरी का प्रतिपादन किया, जो मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं। अब इसके बाद हमें प्यारे साथियों ब्लास महोदय, जो कि कहाँ के थे, फ्रांस के थे। इनकी किताब का नाम है प्रिंसिपल ऑफ ह्यूमन ज्योग्राफी। आप ये याद कर लो कि ब्लास महोदय फ्रांस के थे, प्रिंसिपल ऑफ ह्यूमन ज्योग्राफी इनकी किताब का नाम है। लीनियस महोदय, लीनियस महोदय ने प्रजातियों का सबसे पहले क्लासिफिकेशन किया था, जो इन्होंने त्वचा के रंग के आधार पर चार भागों में विभाजित किया था। उसके बाद हम बात करें ब्लू, ब्लूमैन बैक ने। ब्लूमैन बैक जर्मन के थे। इन्होंने शिरस्य सूचकांक के आधार पर मानव प्रजातियों को पांच भागों में विभाजित किया था। तो ब्लूमैन बैक महोदय ने, ब्लूमैन बैक महोदय ने शिरस्य सूचकांक के आधार पर मानव प्रजातियों को पांच भागों में विभाजित किया था, जो कि जर्मन के थे। इसके अलावा प्यारे साथियों कून महोदय, अब कून महोदय के बारे में आपको केवल इतना याद रखना है कि इन्होंने मानव प्रजातियों को पांच भागों में विभाजित किया।
और कोकेसाइड प्रजाति का विश्लेषण किया। तो कून महोदय ने मानव प्रजातियों को पांच भागों में विभाजित किया और कोकेसाइड प्रजाति का विश्लेषण किया। डेनियर महोदय, इन्होंने बालों की बनावट के आधार पर प्रजातियों को छह भागों में विभाजित किया। टोपिनार्ड महोदय, इन्होंने बालों की बनावट के आधार पर प्रजातियों को तीन भागों में विभाजित किया। हर्बर्ट एच रिस्ले, तो हर्बर्ट एच रिस्ले ब्रिटेन के मानव शास्त्री थे। इन्होंने सर्वप्रथम भाषा, संस्कृति आदि के आधार पर भारत में प्रजातियों को सात भागों में विभाजित किया था। तो हर्बर्ट एच रिस्ले महोदय, हर्बर्ट एच रिस्ले महोदय जो कि ब्रिटेन के थे, इन्होंने सर्वप्रथम भाषा, संस्कृति आदि के आधार पर प्रजातियों को सात भागों में विभाजित किया था। हट्टन महोदय, Caste in India its nature function and origin, इस किताब का नाम अच्छे से याद करना है। कास्ट इन इंडिया दूसरी किताब का नाम इनका, its nature function and origin. 1931 में इन्होंने भारत, भारत में प्रजातियों का वर्गीकरण किया था, यह भी आपको अच्छे से याद रखना है। गुहा महोदय भारतीय भौतिक मानव शास्त्री थे, एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे विभाग का पहला डायरेक्टर थे ये। इन्होंने भारत में प्रजातियों को छह मुख्य भागों में और नौ उपभागों में विभाजित किया था। ठीक है, इनके बारे में ऑलरेडी बता भी चुका हूं आपको। रसेल महोदय की जो किताब है the coast and tribes of the central province, इसको याद करना चाहो तो कर लो, अदरवाइज कैंसिल भी कर दो इसको, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है ये। थॉमस व स्पेंसर महोदय ने उन्नीस सौ सैंतीस में विश्व को सैंतीस प्रदेशों में विभक्त किया था। थॉमस व स्पेंसर महोदय ने उन्नीस सौ तिहत्तर में विश्व को सैंतीस सांस्कृतिक प्रदेशों में विभाजित किया था। ये बात आपको अच्छे से याद करनी है प्यारे साथियों कि थॉमस व स्पेंसर महोदय ने उन्नीस सौ तिहत्तर में विश्व को टोटल सैंतीस सांस्कृतिक प्रदेशों में विभाजित किया था। और इसके अलावा आपको याद करना है गुहा महोदय याद करना है, हट्टन याद करना है, रिसले याद करना है, टोपिनार्ड याद करना है, डेनियर याद करना है, कून याद करना है, ब्लूमबैक याद करना है, लीनियस याद करना है, ब्लास याद करना है, टेलर याद करना है, हेडन याद करना है, ठीक है, हक्सले याद करना है, डार्विन याद करना है और कोबर याद करना है। तो इस तरीके से मेरे प्यारे साथियों ये हो गए सोशल कल्चर ज्योग्राफी के महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण ज्योग्राफर जिनको आपको अच्छे से याद करना है। अब यहाँ पर समझाने का कॉन्सेप्ट का कुछ था नहीं, सब कुछ याद करने का था। खिचड़ी बन रही होगी दिमाग में कि यार क्या क्या याद करें, क्या क्या छोड़ें। जो जो चीज़ें मैंने बताई हैं केवल उन उनको याद कर लो, यहाँ से हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन बनेगा, एक ही नहीं हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूँ, दो क्वेश्चन बनेंगे यहाँ से, ठीक है। दो क्वेश्चन आज आज की क्लास से बनेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए, thanks bye मेरे प्यारे साथियों। कल जो टेस्ट होगा उसमें सभी के सभी जरूर अवेलेबल होना प्लीज़।